अस्सलामुअलैकुम and hello my kitchen queens, welcome back to my another cooking lunch blog. तो अभी सुबह का टाइम हो रहा है सात। मैं एरम को स्कूल छोड़ने के बाद लग जाती हूँ हस्बैंड का लंच बनाने। तो यहाँ पे मैं आज लंच में बना रही हूँ चना। तो चना की आज बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक सी रेसिपी आपको मिलेगी। तो यहाँ पे मैं चना को रात में ही फूलने दे देती हूँ, क्योंकि सुबह तो उतना टाइम नहीं रहता है फूलने देने का। तो इसको बॉईल करने के लिए यहाँ पे मैं दे रही हूँ, जिसमें मैं लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और हल्दी नमक के साथ यहाँ चना को पूरा डाल दी हूँ पानी समेत। चना को मैं दो तीन बार वॉश भी कर ली थी। चना को मैं यहाँ पे दे दी हूँ बॉइल्ड होने के लिए। चार से पाँच वेसल में ये अच्छे से गल जाएगा। और यहाँ पे दूसरी तरफ मैं पालक चढ़ा दी हूँ बॉईल होने के लिए। तो यहाँ पालक में एक बॉईल आएगा तो इसको निकाल लेना है, ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो पालक का जितना बेनिफिट है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो यहाँ मैं इसको निकाल के ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। ठंडा होने के बाद मैं इसकी रेसिपी बनाऊँगी जो आपको आगे देखने मिलेगी। जब तक ये ठंडा हो रही है, यहाँ पे चना भी बॉईल हो गया। इसको चेक करके देख लेती हूँ कि कितना ये कुक हुआ है। तो इसका पूरा पानी जो ड्राई हो गया था, थोड़ा सा बाकी है और ये अच्छे से पक भी गया है, मतलब गल गया है चना। तो अभी के लिए चना को मैं इसी तरह छोड़ दूँगी। यहाँ पे मैं दूसरी रेसिपी की तैयारी कर रही हूँ, जिसके लिए मैं पालक को बारीक काट ली हूँ और half bunch of coriander leaves भी मैं काट ली हूँ। और इन दोनों को भी मैं अभी के लिए साइड करके रख दी हूँ। और यहाँ पे मैं लहसुन और मिर्चा और थोड़ा सा अदरक को मैं क्रश कर रही हूँ, कूट रही हूँ। लहसुन और अदरक एकदम जो इसमें ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो नहीं। और ये बिना प्याज, लहसुन और अदरक की रेसिपी है, जिसको ये सब पसंद नहीं है,
बिना इसके ही अदरक, लहसुन और प्याज की आज की रेसिपी बनेगी। हम लोगों का जो सोच है कि अदरक, लहसुन के बगैर कोई खाना नहीं बनता है, पर ऐसा नहीं है। बहुत सा ऐसा खाना है, बहुत सी ऐसी रेसिपी है जो बिना अदरक, लहसुन और प्याज का भी बन जाता है, पर हम लोगों का खाना बिना अदरक, लहसुन, प्याज का तो होता ही नहीं है। खैर,
यहाँ पे मैं आटा को छान के ले रही हूँ और ये आटा दो कप करीब है। तो मैं इसका बनाऊँगी पालक का रोटी। तो इसमें मैं एक टेबल स्पून करीब डाली हूँ देसी घी
और एक पिंच में इसमें हींग डाली हूँ और हाफ़ टेबल स्पून करीब कुटी हुई लाल मिर्च और यहाँ हाफ़ टेबल स्पून करीब इसमें डाली हूँ चाट मसाला। आप लेमन जूस भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और जो मैं कूट के रखी थी
मिर्चा, लहसुन और अदरक, तो उसको डाल दी हूँ और अकॉर्डिंग टू टेस्ट यहाँ पे मैं सॉल्ट ऐड की हूँ। और यहाँ पे जो मैं पालक और धनिया पत्ता को कट करके रखी थी वो ऐड कर दी हूँ और एक अंडा ऐड कर दी हूँ, जिससे बहुत ही फ्लफी रोटी बनेगा। और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है पहले, उसके बाद इसको मैं गूंदूँगी, वो भी दूध से। दूध से बहुत ही टेस्टी रोटी बनता है।
आप नॉर्मल पानी से भी बना सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा बनता है रोटी। तो यहाँ मैं थोड़ा थोड़ा दूध लेके एक जो है नॉर्मल सॉफ्ट डो बना लूँगी। ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है क्योंकि अभी इसको 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी और इसमें जो नमक है इससे और ही सॉफ्ट बन जाएगा, इसलिए ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। और इस तरह से मैं जो पालक का बेनिफिट बच्चों तक पहुंचाती हूँ और आटा में छुपा छुपा कर और सब्ज़ी में भी छुपा छुपा कर, तो यहाँ आटा गूंद के मैं रख दी हूँ और यहाँ चना बनाने लगी हूँ। तो मैं इसमें डाली हूँ हाफ़ टेबल स्पून करीब जीरा, उसमें थोड़ा सा एक चुटकी बराबर हींग और ये जो मसाला कूट के रखी थी लहसुन मिर्चा और अदरक का, तो वो इसमें मैं ऐड कर दी हूँ। ये सब ऑप्शनल है, सिर्फ मिर्चा से भी काम चल सकता है। और यहाँ पे मैं टमाटर एक जो है ऑमलेट कट काट के डाल दी हूँ चना में थोड़ा खट्टा बनाने के लिए, और इसको थोड़ी देर ढक के पकने दूँगी जब तक टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा। यहाँ पे चना में जो डालूँगी पालक, उसका पेस्ट बना लेती हूँ। तो मैं इसमें डाली हूँ half bunch of coriander leaves और ये बॉइल्ड किया हुआ ठंडा पालक, और इसमें मैं डालूँगी ये बॉइल्ड चना। इससे बहुत थिक जो इसका ग्रेवी बन जाएगा, इसीलिए ये बिना जो है लहसुन मिर्चा प्याज का ये रेसिपी बनता है, क्योंकि ग्रेवी इससे ही थिक हो जाएगा। इन सभी को बारीक पेस्ट बना लेना है। मैं इसमें सेव भुजिया भी थोड़ा डाली हूँ, इससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और ये देखिए हमारा टमाटर सॉफ्ट हो गया है, तो अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी, नमक डालना भूल गई थी, और थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा मैं जो रेड चिली पाउडर भी ऐड कर दूँगी। यहाँ कस्तूरी मेथी हाथ से क्रश करके ऐड कर दूँगी। कस्तूरी मेथी ऑप्शनल है, आपके पास है तो आप डालें, नहीं तो नहीं भी चलेगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद मैं चना को पानी छान करके पहले ऐड करूँगी, फिर पानी इसका बाद में इसमें ऐड करना है। पानी छान करके इसीलिए कि इसको चना को थोड़ी देर मसाला में अच्छे से भूनना है, उसके बाद ही फिर ये पेस्ट डालकर भूनना है पालक का। तो इस तरह से पालक को मैं रोटी तो रोटी या सब्जी में भी छुपा छुपा कर अपने बच्चों तक और मेरे हस्बैंड तक पहुंचाऊंगी, क्योंकि वो लोगों को सब्जी खाना पसंद नहीं है। तो मैं ऐसे बना कर देती हूँ कि वो खाते ही हैं। और ये चना भी इतना टेस्टी बनता है ना कि जिसको नहीं भी पसंद पालक वो भी बहुत शौक़ से खाएगा। तो मेरा पालक और चना अच्छे से भुन गया था, तो जो पानी था चना का उसको मैं मिक्सर ग्राइंडर में यहाँ डाल दी हूँ अच्छे से मिक्स करके, क्योंकि उसमें पालक का थोड़ा पेस्ट है। इस पानी को मैं इस चना के सब्ज़ी में ऐड कर दूँगी। तो हमारा चना देखिए यहाँ अच्छे से भुन गया, नीचे थोड़ा थोड़ा सट भी रहा है, तेल भी चारों तरफ छोड़ दिया है। तो इतना इसकी भुनाई करना है। और इस पानी को डाल के थोड़ी देर सिर्फ आप पाँच मिनट पकने देना है। आप सूखा खाना चाहते हैं तो इसको जो सुखा सकते हैं, पानी पूरा ड्राई कर सकते हैं। चावल में खाना है तो इतना ही तक जो है फ्लेम ऑफ कर सकते हैं। तो मेरा इतना ही रहेगा।
उसके बाद यहाँ जो आटा भी सॉफ्ट हो गया है, मैं इसका अब जो रोटी बना लेती हूँ। तो जब तक ये पालक की रोटी बन के रेडी हो रही है, तो मेरे चैनल पे पहली बार है और मेरी वीडियो ये फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करिएगा।
और मेरी ये हेल्दी यमी रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो फ्रेंड फैमिली में ज़रूर से शेयर करिएगा। और ये मेरी वीडियो आप किस शहर से देख रहे हैं, अपने शहर का नाम ज़रूर कमेंट करिएगा। सुनकर देखकर बहुत अच्छा लगता है कि मेरी वीडियो इस गांव, इस शहर से वॉच की जा रही है।
तो इस तरह से मैं रोटी बना ली हूँ। आप इसको रोटी पराठा किसी भी तरह बना सकते हैं, किसी भी शेप में दे सकते हैं और सिंपली रोटी भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा बटर लगाऊंगी क्योंकि हस्बैंड को लंच करना है तीन बजे। अभी मैं बना रही हूँ सात आठ बजे करीब और इसको पैक करूँगी दस बजे। तो इतना टाइम में तो रोटी जो है थोड़ा कड़ा हो जाएगा, तो मैं थोड़ा सा बटर लगा के रोटी सॉफ्ट कर दे रही हूँ कि तीन बजे तक रोटी जो है सॉफ्ट रहे और थोड़ा थोड़ा गर्म भी रहे। हस्बैंड जब खाए थे बोले थे ये मैं जब तीन बजे जो लंच किया था तो तीन बजे तक ये रोटी सॉफ्ट और जो गर्म थी। ये रोटी इतना टाइम तक सॉफ्ट और गर्म इसीलिए थी कि मैं इसको पैक करती हूँ T D S plus wrap में, ये वाले रैप में। ये लंबे समय तक इसमें रोटी सॉफ्ट और गर्म रहती है और इसमें कोई हार्मफुल केमिकल नहीं है जिसे इसको आप सेफली यूज़ कर सकते हैं। और ये पेपर इको फ्रेंडली और लीकेज फ्री है, तो मैं इसमें इस तरह से रोटी पैक करके देती हूँ। तो इसी तरह ये इसमें रोटी बहुत लंबे समय तक गर्म रहती है। तो आज लंच बॉक्स में मैं दे रही हूँ ये पालक का रोटी बटर के साथ। और ये फ़िश बनाई थी रात में, वो बच गया था तो मैं उसको भी गर्म करके दे रही हूँ। तो इसका ग्रेवी मैं नहीं दी हूँ, सिर्फ सूखा मछली दे दी हूँ। और यहाँ मैं सलाद में प्याज और खीरा दी हूँ। और ये चना जो बॉइल्ड बचा था उसमें मैं सेव, खीरा, मिर्चा और थोड़ा सा नींबू डालकर दे दी हूँ। और ये पालक चना ग्रेवी जो बहुत ही यमी बना था और प्लेन राइस के साथ आज का लंच बॉक्स। और ये वाला चना बनाकर अब अपने बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो इस तरह से पालक भी और चना का भी बेनिफिट बच्चों को पहुंच जाएगा, पता ही नहीं चलेगा कि वो पालक खा रहे हैं या चना खा रहे हैं। तो आज की ये lunchboxrecipe है। नेक्स्ट रेसिपी जो वो आएगी वो लंच बॉक्स नहीं होगी, ईद मिलादुन्नबी रेसिपी पे होगी। तो आई होप मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को जल्दी से लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़, bye bye, see you next vlog.